आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिर्ची के अचार की रेसिपी। ये अचार आप महीनों रख के खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और एक तो ये है कि आप इसे तुरंत बना के खा सकते हैं, रोटी पराठा हो चाहे दाल चावल हो, किसी के साथ भी ये बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। बस इसको आप बना के किसी भी एयर टाइट कंटेनर जार में रख लें तो ये महीनों तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ये बचेगा ही नहीं पहली बात तो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैं इसको बंद करके रख दे रही हूँ यहाँ पे जार को, और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया यहाँ पे मैंने अचार जो है ना बना के तैयार किया है। देखिए बहुत ही बढ़िया, तेल वगैरह ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा तेल में लबालब है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस अचार जो है सही मसाले और सही तेल के साथ अगर पड़े तो अचार जो है बहुत बढ़िया बनता है और ख़राब नहीं होता है। तो इसके लिए देखिए हमें चाहिए, यहाँ मैंने 250 ग्राम मिर्च ली है। इस तरह से मिर्च ले लीजिए हरी वाली, थोड़ी सी मोटी मिर्च ली है, लंबी में होती है ये। और इसे मैंने अच्छे से कपड़े से पोंछ के साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए इसको मैं थोड़े थोड़े से बड़े उसमें काटूंगी ताकि ये बिल्कुल छोटे छोटे बारीक बारीक नहीं काटना है, थोड़े से बड़े हिस्से इसके कट करेंगे ताकि मिर्ची जब हम खाएं तो पता चले। ये मिर्ची थोड़ी सी तीखी होती है तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब कम तीखी मिर्च का भी बना सकते हैं। तो मिर्चियाँ यहाँ कट गई हैं सारी। अब ये कुछ मसाले हैं यहाँ पे। यहाँ पे दो चम्मच मैंने पीला सरसों लिया है, एक चम्मच यहाँ पे मैंने काला सरसों, इसके बाद एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है मेथी दाना। और इसको ना हमें लो फ्लेम पे भून लेना है। ये देखिए लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए इसको भून लेंगे, ओवर ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो जल जाएगा और मसाले कड़वे हो जाएंगे। अब यहाँ पे इसी के साथ मैं एक चम्मच डाल दे रही हूँ ये साबुत धनिया, तो ये भी इसी में डाल के हमें भून लेना है। ये देखिए इसके साथ डाल के भून लेते हैं और ये मसाला भून के तैयार हो गया है। इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। निकालने के बाद इसको हमें अच्छे से ठंडा करके ना फिर हम इसको पीसेंगे। इससे पहले इसको ठंडा कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक कप देखिए सरसों का तेल ले लिया है और इसको ना बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है जब तक इसमें से धुआं ना आ जाए। तो देखिए धुआं इसमें से आ रहा है, अच्छे से सरसों का तेल गर्म हो गया है। अब जो मसाले हमने भून के रखे थे ना वो भी ठंडे हो गए हैं। तो इस बात से इनको अब क्या करना है, यहाँ पे इनको दरदरा पीस के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैं दरदरा पीस लेती हूँ। मसाले को जब भी आज अचार बना रहे हैं तो एकदम बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा पीसना है ताकि जब अचार खाएं तो उसमें जो है थोड़ा सा मुंह में आए तो बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो मिर्च हमने काट के रखी थी ना वो सारा इसमें मिला देंगे और मिलाने के बाद इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। ये देखिए यहाँ पे पहले मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे डाल लेते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, आधा चम्मच यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, ये कलर के लिए डाल रहे हैं, इससे अचार का कलर बहुत बढ़िया आएगा। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, तो थोड़ा सा नमक इसमें ज़्यादा जाएगा।
और यहाँ पे अब दो चम्मच मैं डाल दे रही हूँ आमचूर का पाउडर। आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं, विनेगर भी डाल सकते हैं। यहाँ मैं आमचूर पाउडर डाल रही हूँ, आमचूर पाउडर मैंने यहाँ डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ मैं सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मसाले देखिए मिर्ची के ऊपर एकदम बढ़िया से कोट हो रहे हैं अच्छे से मसाले यहाँ पे। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद जो हमने सरसों का तेल गरम करके रखा था वो थोड़ा ठंडा हो गया है, अब वो डाल देते हैं इसके अंदर। तो देखिए सारा तेल मैं जो है इसी के अंदर डाल दे रही हूँ। अब इसे दोबारा से कर लेंगे अच्छे से मिक्स। ये देखिए ये जो मिर्च है ना, Mirch ka achaar, ये तुरंत खाने के लिए तैयार हो जाता है। और जब इसे आप कंटेनर में रख रहे हैं ना, तो इसको अगर आप थोड़ा सा गलाना चाहते हैं मिर्च को, तो उसको थोड़ा सा धूप रोज़ दिखा दे दो तीन दिन, तो मिर्च का ये जो अचार है ना थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और इसका टेस्ट और भी उभर के आएगा। वैसे आप इसको तुरंत बना के खा सकते हैं। तो यहाँ Mirch ka achaar हमारा बनके तैयार है। ये देखिए अब इसे मैं इसको जार में रख रही हूँ ताकि ये ख़राब ना हो। बाहर अगर इसमें पानी वानी कुछ पड़ गया तो ये ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा दिन चलेगा नहीं। तो इसे एयर टाइट कंटेनर जार में रखेंगे ताकि इसमें हवा पानी कुछ भी ना लगे। तो देखते हैं कई बार जो ऐसे फुफुंदी सी लग जाती है अचार में, उस बात का ध्यान रखना है। अगर उसमें ज़रा सा भी एक भी बूंद पानी का चला गया तो अचार बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए जब आप अचार बना के रख रहे हैं ना, तो उसको तुरंत किसी ऐसे जार में रख दें जिसमें बिल्कुल भी पानी की बूंद जाने की कोई भी संभावना ना हो। तो इससे अचार आपका काफ़ी चलेगा, बहुत दिनों तक चलेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। यहाँ तो मैंने खैर थोड़ा सा अचार बनाया है, ये तो कुछ ही दिनों में ख़त्म हो जाएगा। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप बड़े कंटेनर में या बहुत अच्छे से किसी जार में रख लें। तो यहाँ पे Mirch ka achaar बनके तैयार है और ये देखिए कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। बस ये अचार तुरंत खाने के लिए तैयार है। पूड़ी पराठा या किसी के साथ भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। सफ़र में जा रहे हैं तब भी इसको ले जा सकते हैं, क्योंकि सफ़र में कुछ तीखा चटपटा खाने का मन करता है खाने के साथ, तो आप ये खा सकते हैं यहाँ पे। तो ये Mirch ka achaar हमारा बन के तैयार है। आई होप ये आपको रेसिपी पसंद आई हो। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.